Hello and welcome to MB Talks Dehradun. जैसा कि आपको पता है, हमारी कंट्री में कोरोना वैक्सीनेशन की ड्राइव ऑलरेडी स्टार्ट हो चुकी है, जहां पे फर्स्ट फेज़ में कोरोना वॉरियर्स को वैक्सीन लगी थी। 1 मार्च से कोरोना वैक्सीनेशन का जो सेकंड फेज़ है वो भी शुरू हो चुका है, जहां पे 60+ ईयर्स के सभी लोग हैं उनको वैक्सीन लगेगी। साथ ही जो लोग 45 से लेकर 59 ईयर्स तक के बीच के लोग हैं और उनको कोई प्री मेडिकल कंडीशंस है, उनकी हेल्थ फिट नहीं है, तो उन लोगों को भी आपकी वैक्सीन लगेगी। उसके लिए उनको register करना पड़ेगा। सो कैसे आप register करेंगे, कहाँ पे जाके register करेंगे, वो सब आपको मैं वीडियो में आगे बताऊंगा, इसलिए वीडियो को पूरा देखिएगा और अपनी फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ भी वीडियो को शेयर करिए ताकि उनको भी इन्फॉर्मेशन मिले और वो भी अपनी वैक्सीनेशन के लिए register करें। सो स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, चैनल में अगर फर्स्ट टाइम आए तो SUBSCRIBE करना मत भूलिएगा, साथ ही बेल आइकन प्रेस करें जिससे आने वाली और भी ऐसी इंपॉर्टेंट वीडियोज़ के नोटिफिकेशन भी आपको मिलते रहेंगे। सो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सो वैक्सीनेशन लगवाने के लिए आपको इस साइट पे आना होगा cowin.gov.in और इस पर आपको अपने आप को register करना होगा। register करने के बाद यहाँ पे आपको वैक्सीनेशन कहाँ पे लगवानी है वो सब चूज़ करना होगा और फिर आपको अपना टाइम स्लॉट सेलेक्ट करना होगा कि आप किस टाइम पे वैक्सीन लगवाना चाहते हैं। सो ये सब मैं प्रोसेस आपको आगे बताऊंगा, बट उससे पहले अगर आप ये भी चेक करना चाहेंगे कि आपके एरिया में कहाँ कहाँ वैक्सीन लग रही है, तो वो भी आप इस साइट के होम पेज पे स्क्रॉल करके नीचे आएंगे तो यहाँ पे आप मैप में भी देख सकते हैं। साथ ही जिस लोकेशन में आप रह रहे हैं या जहाँ के भी आपको सर्च करनी है वहाँ का लोकेशन डालें। जैसे कि मैं यहाँ पे अपने नियर बाय अपना एरिया की लोकेशन डाल देता हूँ और आप भी डाल के चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमने लोकेशन डाली और लोकेशन सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे हमारे को मैप में भी शो हो रही है कि कहाँ कहाँ पे वैक्सीनेशन शुरू हो चुकी है और हम जाके लगवा सकते हैं। साथ ही यहाँ पे आपको लिस्ट भी देखने को मिल जाएगी, जहाँ पे आप पढ़ सकते हैं कि कौन सी जगह पे वैक्सीनेशन लग रही है, कौन सा एड्रेस है। सो जो भी आपके आसपास का एरिया होगा वहाँ पे आप जाके इसको सेलेक्ट करके वैक्सीनेशन लगवा सकते हैं। वैक्सीनेशन लगवाने के लिए आपको आना होगा इस आइकन पे या इस बटन पे जहाँ पे लिखा हुआ है register your self. सो आप इस पर क्लिक करेंगे और इसको ओपन करेंगे। सो जैसे ही आप register now पे क्लिक करेंगे आपको एक न्यू पेज में रीडायरेक्ट कर लिया जाएगा। यहाँ पे हम आपको सारा जो प्रोसेस है वो PDF के थ्रू एक्सप्लेन करेंगे। एज हम इस प्रोसेस को फॉलो नहीं कर सकते, एज हम इस एज क्राइटेरिया के अंडर नहीं फॉलो करते, तो इसलिए हम और यहाँ पे register नहीं कर पाएंगे और इस प्रोसेस को कम्प्लीटली आपके साथ शेयर नहीं कर पाएंगे। सो यहाँ पे मैं आपको PDF के थ्रू सारा प्रोसेस बता रहा हूँ। यहाँ पे जैसे कि आप register now पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपसे सबसे पहले आपका मोबाइल नंबर मांगा जाएगा। मोबाइल नंबर एंटर करेंगे, यहाँ पे फिल करेंगे एंड गेट OTP पे क्लिक करना है। क्लिक करेंगे उसके बाद आपके register मोबाइल नंबर पे एक OTP आएगा, उसको आप यहाँ पे फिल करें और वेरीफाई कर दें। वेरीफाई करने के बाद न्यू पेज ओपन होगा जहाँ पे आपसे आपकी पर्सनल डिटेल्स मांगी जाएंगी, जहाँ पे आपको अपना जैसे कि यहाँ पे थोड़ा जूम करके शो करते हैं, यहाँ पे आपको अपना ID proof, photo ID proof share करनी होगी और उसका फ़ोटो ID proof का नंबर, साथ ही यहाँ पे आपको अपना नेम, अपना जेंडर और ईयर ऑफ बर्थ भी आपको यहाँ पे मेंशन करना होगा। साथ ही यहाँ पे आपसे ये भी पूछा जाता है कि do you have any comorbidities या Pre-Existing Medical conditions. ये इन केस आपके कोई मेडिकली हेल्थ कंडीशंस कोई है तो आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना होगा येस या नो, और उसको आपने फिर register कर देना है। साथ ही यहाँ पे आपको ये भी पता होना चाहिए और बहुत इंपॉर्टेंट है, जो आप यहाँ पे आईडी प्रूफ सेलेक्ट करेंगे और उसमें जो आईडी नंबर डालेंगे वो आपको जब आप वैक्सीनेशन लगवाने जाएंगे तो ये भी आपको उस टाइम अपने साथ लेके जाना होगा, तभी आपका वैक्सीनेशन हो पाएगा। तो जब आप अपनी डिटेल्स फिल करके उसको register कर देंगे तो कुछ इस तरीके से अकाउंट डिटेल्स शो होएगी। यहाँ पे आप अपने साथ साथ 3 और लोगों का registration कर सकते हैं, मतलब कि टोटल 4 नंबर का registration एक ही बार में हो सकता है या एक ही साथ हो सकता है। यहाँ पे आप अपना नेम देख पाएंगे, यहाँ पे आप नेम एंटर करेंगे, यहाँ पे आपका जेंडर शो होएगा, साथ ही आपका ईयर ऑफ बर्थ हो जाएगा, फ़ोटो आईडी जो भी आप सेलेक्ट करेंगे वो यहाँ पे शो होगी और उसका नंबर भी यहाँ पे शो होगा। उसके बाद यहाँ पे आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा आपका स्टेटस कि आपका जो registration है या आपका स्लॉट जो है बुक हुआ है या नहीं। यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं, not schedule जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ आ रहा है और यहाँ पे शेड्यूल लिखा हुआ आ रहा है। सो यहाँ पे आपको आपका स्टेटस भी शो हो जाएगा। इसके अलावा यहाँ पे एक्शंस देखने को मिलेंगे जहाँ से आप इसको एडिट कर सकते हैं। और यहाँ पे सेकंड ऑप्शन आता है, ये पे कैलेंडर का आइकन बना हुआ आता है जहाँ से आप अपना शेड्यूल जो है वो अलॉटमेंट बुक कर सकते हैं। इसके अलावा थर्ड ऑप्शन आता है यहाँ पे डिलीट करने का, तो आप इसको डिलीट भी कर सकते हैं बगैर कंप्लीट करे प्रोसेस को, इसको आप डिलीट भी कर सकते हैं। तो जब आप अपने अलावा और भी किसी का registration करवाना चाहेंगे तो यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा यहाँ पे ऐड मोर का, इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करेंगे तो एक न्यू पेज ओपन होगा जहाँ पे आपसे रिक्वायरमेंट मांगी जाएगी, डिटेल्स मांगी जाएगी, फिर से वही फ़ोटो आईडी की, photo ID number, name, year of birth, gender और मोबाइल नंबर अगर आप किसी और का कर रहे हैं वो सब पे, ये सब जो डिटेल्स है फिल करने के बाद आपको यहाँ पे ऐड पे जाना है। ऐड पे जाएंगे, उसके बाद यहाँ पे आपको एक रिसीव्ड मैसेज आएगा कि आपका जो registration है वो बेनिफिशियरी का registration वो सक्सेसफुल हो चुका है। और अगर आप चाहें तो किसी का जो registration आपने करा है उसको आप डिलीट भी कर सकते हैं, बस उसमें वो जो शेड्यूल जो है वो नहीं होना चाहिए, मतलब उनके जो अपॉइंटमेंट है वो शेड्यूल नहीं होनी चाहिए, वो नॉन शेड्यूल होनी चाहिए। उसको आप डिलीट का भी ऑप्शन देख पाएंगे उसके आगे। इस तरीके का डिलीट का ऑप्शन भी आपको यहाँ पे मिल जाएगा, इनको आप डिलीट भी कर सकते हैं।
सो अब आता है इसका सबसे मेन पार्ट, जहाँ पे आपको अपनी अपॉइंटमेंट है वो शेड्यूल करनी होगी। उसके लिए आपको इस आइकन पे आना होगा। ये सेकंड ऑप्शन आता है एडिट के बाद, और यहाँ पे आपको शेड्यूल का ऑप्शन मिलेगा। कुछ इस तरीके से कैलेंडर वाला आइकन बना हुआ आता है, इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करेंगे और आपको यहाँ पे ऑप्शन देखने को मिलेगा नीचे बटन शेड्यूल अपॉइंटमेंट, इस पर क्लिक करना है। शेड्यूल अपॉइंटमेंट में क्लिक करेंगे तो उसके बाद आपको सिलेक्ट करने को मिलेगा आपकी स्टेट या UT, district, block, pin code, और ये सब फिल करने के बाद, सिलेक्ट करने के बाद आपको सर्च पे क्लिक करना है। सर्च पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको लिस्ट शो होगी कि आपके एरिया में कौन कौन से हॉस्पिटल्स में ये वैक्सीनेशन लगवाई जा रही है। तो वहाँ पे आपको उस हॉस्पिटल को लिस्ट में से सिलेक्ट करना होगा। सिलेक्ट करेंगे, जैसे कि यहाँ पे एग्जांपल सिलेक्ट हो रखा है, ये यहाँ पे सिलेक्ट करना है। उसके बाद आपको डेट शो होंगी, डेट और टाइमिंग शो होगी। तो यहाँ पे आपको डेट और टाइमिंग को सिलेक्ट करना है अपने अकॉर्डिंगली, और यहाँ पे उसको सिलेक्ट करके बुक पे क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप बुक अपॉइंटमेंट में क्लिक करेंगे, यहाँ पे कंफर्मेशन पेज शो होगा अपॉइंटमेंट कंफर्मेशन के लिए, जहाँ पे आपको एक बार फिर से चेक करना होगा, क्रॉस चेक करना होगा कि आपका सेंटर ठीक है, आपका नेम, टाइमिंग, डेट वगैरह आपको शो होगी। और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन और देखने को मिलेगा बटन का कंफर्म का, तो यहाँ पे आप क्लिक करके कंफर्म कर देंगे। कंफर्म करने के बाद आपको एक न्यू पेज शो होगा जहाँ पे अपॉइंटमेंट सक्सेसफुल लिखा हुआ आएगा। इस तरीके से कंफर्म करने का आइकन बना हुआ आएगा। यहाँ पे साथ में लिखा होगा your vaccination appointment is confirmed. साथ ही your appointment details have been sent on your registered mobile number through SMS। तो यहाँ पे आपको आपके मोबाइल नंबर पे भी जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर होगा वहाँ पे भी सारी डिटेल्स सेंड कर दी जाएंगी, जैसे कि आपका सेंटर हो गया, डेट हो गया, टाइमिंग हो गई, और आपके name, reference ID, photo ID जो आपको कैरी करनी होगी वो सब आपको मिल जाएगा। ये जो आपको शो होगा सारा का सारा अपॉइंटमेंट का, ये आप डाउनलोड भी कर सकते हैं। यहाँ पे आपको ऊपर आइकन दिख रहा होगा ये डाउनलोड का, यहाँ पे आप क्लिक करके इसको डाउनलोड भी कर सकते हैं, क्योंकि जब आप वैक्सीनेशन लगवाने जाएंगे तो ये आपको अपने साथ कैरी भी करना होगा। जैसे कि यहाँ पे हाईलाइट करके मेंशन कर रखा है, ये अपॉइंटमेंट कन्फर्मेशन आपको अपने साथ कैरी भी करना होगा जब वैक्सीनेशन के लिए आप जाएंगे। तो जब आपकी अपॉइंटमेंट जो है वो कंफर्म हो जाएगी, आपको टाइम और डेट सब कुछ मिल जाएगा, अलॉट हो जाएगा। बट उसके बाद भी आपके पास ऑप्शन मिलता है, आप अपनी अपॉइंटमेंट को रीस्केड्यूल भी कर सकते हैं। उसके लिए सिंपली आपको वहीं पे register वाले आइकन पर जाना होगा और वहाँ पे अपना मोबाइल नंबर फिल करके जो OTP आपको रिसीव आएगा, जैसे कि आपने registration जो फर्स्ट टाइम करा था, सेम प्रोसेस को आपको फिर से फॉलो करना है। आप OTP को आपने वेरीफाई करना है और OTP को वेरीफाई करेंगे तो आपकी अकाउंट डिटेल्स यहाँ पे शो हो जाएंगी। शो होंगी तो यहाँ पे आपके जो नेम है, जिसके भी नाम से आप register वो करेंगे, बुकिंग करेंगे, उसके नेम के आगे यहाँ पे आइकन बना हुआ आएगा, जो कि ये आइकन होता है कैलेंडर वाला। इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ से आप दोबारा से जो पूरा का पूरा प्रोसेस है उसको फॉलो करते हुए इसको रीशेड्यूल भी कर सकते हैं।
सो यहाँ पे ना आप सिर्फ आप अपनी अपॉइंटमेंट की डेट को चेंज कर सकते हैं, बट यहाँ पे आप अपने जिस भी सेंटर में पहले आपने बुक करी थी उसको भी आप चेंज कर सकते हैं। आप किसी और स्टेट में भी जाके लगवा सकते हैं, उसको एडिट करके उसको चेंज करके आप न्यू सेंटर भी अलॉट करवा सकते हैं अपने लिए। साथ ही यहाँ पे आपको एक और मैसेज भी देखने को मिलेगा कि जैसे कि आपकी first dose of vaccination लग चुकी है तो उसी के अकॉर्डिंगली आपकी सेकेंड डोज जो है वो ऑटोमेटिकली शेड्यूल हो जाएगी सेम सेंटर के लिए। बट यहाँ पे आपके पास एक और फैसिलिटी भी है, अगर आप सेम सिटी में नहीं हैं उस टाइम पे, सो आप दूसरी सिटी में जा चुके हैं तो उसके लिए भी आपको ऑप्शन मिलता है, आप उसको एडिट करके उसको अपॉइंटमेंट को रीशेड्यूल कर सकते हैं आप उस सिटी में जहाँ पे आप मूव कर चुके हैं। सो इस तरह आप अपनी वैक्सीनेशन की जो सेकेंड डोज है उसको भी आप किसी भी सिटी में जाके लगवा सकते हैं। सिर्फ आपको अपना अपॉइंटमेंट जो है वो रीशेड्यूल करना होगा। सो I hope ये वीडियो आपके लिए यूज़फुल होगी, पसंद आई हो अपनी फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। कुछ क्वेरी हो, कोई क्वेश्चन हो तो वीडियो के कमेंट बॉक्स में पोस्ट करें या फिर मेरे को Instagram पे फॉलो करें और मेरे को डायरेक्ट DM करें। सो जब आपकी वैक्सीनेशन प्रोसेस जो है वो कंप्लीट हो जाएगा, आपको एक ई सर्टिफिकेट भी मिलेगा वैक्सीनेशन का, जो कि आपको आरोग्य सेतु ऐप या फिर डिजी लॉकर पे मिल जाएगा, आप उसको वहाँ पे रख सकते हैं। I hope ये वीडियो आपके लिए यूज़फुल हो। अपनी फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर करें ताकि उनको भी ये इन्फॉर्मेशन मिले, और पसंद आई हो तो अपने व्यूज़ पोस्ट करें, कोई क्वेरी हो तो पोस्ट करें अपने व्यूज़ या फिर क्वेश्चंस। साथ ही आप हम मेरे को Instagram पे फॉलो करके वहाँ पे DM भी कर सकते हैं अपने क्वेश्चंस। वीडियो को LIKE करें, SHARE करें। चैनल में फर्स्ट टाइम आए तो SUBSCRIBE करना मत भूलिएगा, साथ ही बेल आइकन जरूर प्रेस करें जिससे कि हमारे आगे आने वाली और भी ऐसी यूज़फुल वीडियोज़ के नोटिफिकेशंस भी आपको मिलते रहें। जल्दी मिलते हैं और भी ऐसी यूज़फुल वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।